हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं ultra ego and ultra instinct के बारे में। बेसिकली दोनों फॉर्म्स को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कौन सी फॉर्म ज़्यादा बेटर है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसमें ये वीडियो काफी पहले बनाने वाला था। जब से वेजिटा की Ultra Ego फॉर्म आई है, वेजिटा फैंस और गोकू फैंस आपस में लड़ते रहते हैं। कोई बोलता है Ultra Ego ज्यादा बेटर है, दूसरा बोलता है Ultra Instinct ज्यादा बेटर है। आप सभी लोग के जितने भी डाउट है regarding ultra ego and ultra instinct, आज की वीडियो में सभी को क्लियर करने की कोशिश करूंगा, जिससे आप सभी लोग एक फेयर कंक्लूजन पे पहुंच पाओगे। गाइस सबसे पहले दोनों फॉर्म्स के बेस के बारे में बात कर लेते हैं, कौन सी फॉर्म किस बेस पे वर्क करती है। सबसे पहली फॉर्म आती है Ultra Instinct. ये बात हम सभी लोग जानते हैं, यूआई एक एंजेलिक लेवल फॉर्म है जो एंजल के पाथ को फॉलो करती है। दूसरी तरफ Ultra Ego एक गॉडली फॉर्म है जो डिस्ट्रक्शन पाथ को फॉलो करती है। यूआई गोकू को सिखाया था बीस ने, वहीं पर Ultra Ego Vegeta को सिखाया है लॉर्ड बीरस ने। आज के कंपैरिजन में हम लोग इन छह पॉइंट के बारे में बात करने वाले हैं जो आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे। इन पॉइंट की मदद से हम लोग एक फेयर कंपेरिजन कर पाएंगे दोनों फॉर्म्स के बीच में। पहला पॉइंट आता है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ में हम लोग इजीली जा सकते हैं Ultra Ego की तरफ। Ultra Ego में ज्यादा स्ट्रेंथ है as compare to ultra instinct. Vegeta जब Ultra Ego में ट्रांसफॉर्म होता है वो ज्यादा फिजिकली स्ट्रांग हो जाता है एज कंपेयर टू गोकू, जब गोकू अपनी Ultra Instinct में ट्रांसफॉर्म होता है। ये बात आप सभी लोग ने नोटिस किया होगा, वेजिटा Ultra Ego में ट्रांसफॉर्म होने के बाद काफी टाइम तक फाइट कर पाता है। गोकू भी यूआई में ट्रांसफॉर्म होने के बाद काफी टाइम तक फाइट कर पाता है, but ultra ego slightly better है स्ट्रेंथ के मामले में as compare to ultra instinct. दूसरा पॉइंट आता है स्पीड। स्पीड में हम लोग इजीली जा सकते हैं Ultra Instinct की तरफ। आप लोग ने देखा है, मैंने देखा है, यूआई में ट्रांसफॉर्म होने के बाद गोकू की स्पीड इमेंसली लेवल पे चली जाती है, एक अलग ही लेवल पे चली जाती है। Ultra Instinct एक ऐसी फॉर्म है जिसमें डिफेंस और ऑफेंस दोनों चीज होती है। एनिमीज के अटैक को डॉज भी करना होता है, एनिमीज पे खुद भी अटैक करना होता है, और ये चीज तभी पॉसिबल हो पाएगी जब आपके पास बहुत ज्यादा स्पीड हो। Ultra Ego में ट्रांसफॉर्म होकर वेजिटा के पास भी बहुत अच्छी स्पीड आ जाती है, बट Ultra Ego का नेचर क्या है, खुद पे अटैक्स को खाना स्ट्रॉन्ग बनने के लिए। एंड इसी चीज से हम लोग इजीली अंदाजा लगा सकते हैं, एक फॉर्म को डॉज करना है, दूसरे को खुद पे अटैक खाना है, तो ऑब्वियसली डॉज करने वाली जो फॉर्म है उसको ज्यादा स्पीड चाहिए रहेगी, उसमें ज्यादा स्पीड रहेगी। तीसरा पॉइंट आता है ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी में हम लोग इजीली जा सकते हैं Ultra Ego की तरफ। अभी ड्यूरेबिलिटी का मतलब क्या है, इट बेसिकली मीन्स कि कौन सी फॉर्म खुद पे कितना अटैक खा सकती है, बेसिकली कौन सी फॉर्म कितना ज्यादा मार खा सकती है। इस चीज को भी हम लोग दोनों फॉर्म के नेचर से डिफाइन कर सकते हैं। Ultra Ego का नेचर क्या है, एनिमीज के अटैक को खुद पे जाना। जितना ज्यादा अटैक खाओगे उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनोगे, उतना ही ज्यादा डेवलप करोगे। एंड Ultra Instinct का नेचर क्या है, एनिमीज के सारे अटैक को डॉज करना, जैसे ही मौका मिलता है एनिमी पे काउंटर अटैक करना। यहाँ पर सिंपल पता चल रहा है कि Ultra Ego ज्यादा ड्यूरेबल है, बिकॉज Ultra Ego ज्यादा हिट खा सकती है, वो इसी चीज के लिए बनी है। एंड आप लोग कभी भी कंपेयर करके देख लेना, अगर वेजिटा को कोई एनिमी अटैक करता है, वेजिटा को वो अटैक कम लगेगा एज कंपेयर टू अगर वही एनिमी गोकू को हिट करता है सेम लेवल का, बिकॉज गोकू का नेचर है सबको डॉज करना, वेजिटा का नेचर है सबको खाना। चौथा पॉइंट आता है पोटेंशियल, जिसमें मैं जाऊंगा Ultra Instinct की तरफ। अभी इसका भी एक रीजन है, जैसा कि आप सब लोग जानते हो यूआई में दोनों चीज होती है, डिफेंस एंड ऑफेंस। वहीं पर अगर मैं बात करूं Ultra Ego के बारे में, Ultra Ego में ऑफेंस तो बहुत ही ऊपर लेवल का है, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग ऑफेंस है, लेकिन अगर बात आती है डिफेंस पे तो वहां पर Ultra Ego थोड़ा बहुत गड़बड़ कर देता है। इसलिए मुझे लगता है कि पोटेंशियल के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यूआई की तरफ ही जाना चाहिए, बिकॉज यूआई में एक कंप्लीट पोटेंशियल है which is defence and offence, दोनों में बैलेंस है। एंड Ultra Ego में ऑफेंस तो बहुत ही ऊपर है, लेकिन अगर बात करें डिफेंस की वो थोड़ा कम रह जाता है, बिकॉज वेजिटा का नेचर नहीं है Ultra Ego में जाके डिफेंस करना। नेक्स्ट पॉइंट आता है ऑरा। ऑरा में हम लोग जाएंगे Ultra Ego की तरफ। क्यों जाएंगे Ultra Ego की तरफ? बिकॉज Ultra Ego का जो ऑरा है ना वो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है वेजिटा के लिए। इसका रीजन मैं ये दे सकता हूँ, जब टोपो ने God of destruction form achieve करी थी, फ्रीजा एंड एंड्रॉइड 17 उस पर की ब्लास्ट कर रहे थे, बट वो की ब्लास्ट टोपो को टच होने से पहले ही नलिफाइड हो जा रहे थे, बिकॉज वो टोपो के लेवल के नहीं थे। एंड यही सेम सिनेरियो Ultra Ego के लिए भी रहेगा, बिकॉज Ultra Ego में ट्रांसफॉर्म होने के बाद वेजिटा के पास भी एक डिस्ट्रक्शन ऑरा आ जाता है। इट मीन्स अगर वेजिटा के लेवल का कोई अटैक नहीं होगा तो वेजिटा को हिलने की भी जरूरत नहीं है। वहीं पर हम लोग बात करें यूआई के बारे में, अगर गोकू के सामने कोई ऐसा एनिमी आता है जो गोकू के लेवल का नहीं है, गोकू पे की ब्लास्ट करता है, तो गोकू को हिल के उसको डॉज करना पड़ेगा, वेयर वेजिटा को तो हिलने की भी नीड नहीं है। इसीलिए वेजिटा का ऑरा उसके लिए एडवांटेजेस है, जो वेजिटा को बैटल में काफी हेल्प करेगा। वही बात करें यूआई के ऑरा के बारे में, वो इतना ज्यादा हेल्प प्रोवाइड नहीं करता जितना Ultra Ego का ऑरा प्रोवाइड करता है। एंड एक और छोटा पॉइंट ये ऐड करना चाहूंगा, जो यूआई वीस चाहते हैं गोकू अचीव करे उसमें तो गोकू का कोई ऑरा होना ही नहीं चाहिए, बिकॉज वीस ये चाहते हैं गोकू यूआई को बेस फॉर्म से नेचुरली यूज करे। लास्ट पॉइंट हमारा आता है स्टेमिना, जिसमें हम लोग इजीली जा सकते हैं Ultra Instinct गोकू की तरफ। अब क्यों जा रहे हैं यूआई की तरफ, यूई की तरफ क्यों नहीं जा रहे? बिकॉज यूआई में ज्यादा स्टेमिना होता है एज कंपेयर टू यूई। जब भी वेजिटा Ultra Ego में ट्रांसफॉर्म होकर डिस्ट्रक्शन पावर को यूज करेगा, हाकाई एनर्जी को यूज करेगा, तो ऑब्वियसली उसका ज्यादा स्टेमिना कंज्यूम होगा। वहीं पर जब गोकू अपनी यूआई में ट्रांसफॉर्म होने के बाद Ultra Instinct में ट्रांसफॉर्म होने के बाद की ब्लास्ट को यूज करेगा तो वो इतना ज्यादा स्टेमिना ड्रेन नहीं करेंगे जितना Ultra Ego करेगी। एंड इवन हम लोग ने जितने बैटल देखे हैं ना यूआई के, आप सभी लोग ने भी ये बात नोटिस किया होगा, यूआई में हम लोग ने ज्यादा ही स्टेमिना देखा है। अगर गोकू अच्छे से यूज करता है यूआई को, कोई गड़बड़ नहीं करता, तो काफी देर के लिए यूआई यूज कर सकता है। एंड गाइस यहाँ पर आके हमारे छह के छह पॉइंट खत्म हो जाते हैं। तीन पॉइंट मिलते हैं Ultra Ego को एंड तीन ही मिलते हैं Ultra Instinct को। और भी पॉइंट्स ऐड हो सकते थे लेकिन वीडियो और भी ज्यादा लंबी हो जाती। एंड गाइस यहाँ पर मुझे आप सब लोग को बस एक ही बात समझानी थी, हर एक फॉर्म का अपना एडवांटेज और डिसएडवांटेज होता है। कुछ एडवांटेज Ultra Ego के पास है, वहीं पर कुछ एडवांटेज Ultra Instinct के पास है एंड दोनों के अपने अपने डिसएडवांटेजेस भी हैं। अभी तीन मेन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं एंड कंक्लूजन निकालते हैं। पहला क्वेश्चन, अगर कोई एनिमी आता है ultra ego and ultra instinct से फाइट करता है तो कौन सी फॉर्म उस एनिमी को जल्दी हरा देगी? सेकंड क्वेश्चन, पॉइंट नंबर वन के अकॉर्डिंग हम लोग पॉइंट नंबर टू का आंसर निकालेंगे कि कौन सी फॉर्म ज्यादा बेटर है, Ultra Ego या फिर Ultra Instinct. एंड तीसरा क्वेश्चन ये होने वाला है कौन ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, गोकू या फिर वेजिटा।
अभी बात कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के बारे में। अगर कोई एनिमी आ जाता है ultra ego and ultra instinct के सामने तो कौन सी फॉर्म उसको ज्यादा जल्दी हरा देगी? तो गाइस पता है ये चीज किस पे डिपेंड करती है? ये चीज डिपेंड करती है उस एनिमी पे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर उस एनिमी के पास बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है लेकिन उसके पास स्पीड नहीं है, तो क्या वो यूआई गोकू को कभी टच कर पाएगा? और अगर टच ही नहीं कर पाएगा तो क्या वो कभी गोकू को हरा पाएगा यूआई में? एंड सिमिलरली अगर कोई ऐसा एनिमी आ जाए जिसके पास स्पीड तो बहुत है लेकिन पावर कम है, तो क्या कभी वो वेजिटा को ऐसा हिट दे पाएगा जिससे वेजिटा हार जाए? वेजिटा यार एक ऐसा हिट दे के मारेगा उसको कि एक में उठ नहीं पाएगा वो। तो ये चीज ना तो Ultra Ego पे डिपेंड करती है ना ही Ultra Instinct पे, ये चीज डिपेंड करती है एनिमी पे। एनिमी का नेचर क्या है, उसके नेचर के अकॉर्डिंग ही एक फॉर्म उस पर भारी पड़ेगी और दूसरी नहीं पड़ेगी। एंड इसी बेसिस पे हम लोग दूसरे क्वेश्चन का भी आंसर निकाल सकते हैं, कौन सी फॉर्म ज्यादा बेटर है, Ultra Ego या फिर Ultra Instinct. ऑब्वियस ही बात है हर एक फॉर्म का अपना एडवांटेज है और डिसएडवांटेज है। ये अपोनेंट और उसके नेचर पे डिपेंड करता है क्या अपोनेंट के एडवांटेज है और क्या उसके डिसएडवांटेज है, उसके अकॉर्डिंग ही एक फॉर्म उस पर भारी पड़ेगी और दूसरी नहीं पड़ेगी। एंड यही बात करते हैं तीसरे और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, कौन अभी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, Ultra Ego Vegeta या फिर Ultra Instinct Goku? तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर मैं काफी बार दे चुका हूँ, फिर से वही आंसर देने वाला हूँ जो मैंने पिछली बार दिया था, जो मैंने पिछले बेसिस पे दिया था। Ultra Instinct Goku अभी थोड़ा ऊपर है as compare to ultra ego Vegeta. इसका रीजन भी बहुत सिंपल है, गोकू ने यूआई काफी पहले अचीव की थी, उसके बाद पता नहीं यूआई के कितने वर्जन हम लोग को देखने के लिए मिल चुके हैं। यूआई ओमन आ चुका है, मास्टर वर्जन आ चुका है, परफेक्ट आ चुका है, ट्रू Ultra Instinct भी आ चुकी है। वहीं पर वेजिटा की जो Ultra Ego है अभी उसका एक ही वर्जन हम लोग के सामने आया है। अभी तो वेजिटा को काफी इंप्रूव करना है, तब उसके बाद वो गोकू के लेवल पे आ जाएगा। तो गाइस ये थी मेरी पूरी analysis about ultra ego Vegeta and ultra instinct Goku. काफी इजी पॉइंट मैंने उठाए थे जिससे मैं आप सभी लोग को इजीली एक्सप्लेन कर सकूं। एंड होप करूंगा जितने भी आप सब लोग के माइंड में क्वेश्चन आए थे ना अभी तक Ultra Ego या फिर Ultra Instinct को लेके, वो सभी मैंने आज की वीडियो में क्लियर कर दिया होगा। अभी आप सब लोग कमेंट करके बताइए क्या आप सभी लोग के डाउट क्लियर हुए about ultra ego Vegeta and ultra instinct Goku इस वीडियो को देखने के बाद। एंड स्टिल अगर आप लोग के माइंड में डाउट है तो आप लोग मेरे से कमेंट में पूछ सकते हो एंड आप लोग ये भी बता सकते हो क्या मैंने अच्छे से कंपेरिजन किया या फिर नहीं किया। आज की वीडियो में बस इतना ही था गाइस, आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल करिए सब्सक्राइब। मिलता है वीडियो में, till then be good guys.